नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
हेलो एवरीवन, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर हम एमीन्स वाला चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम चर्चा करने वाले हैं समरी ऑफ एमीन्स की, यानी कि इस समरी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्रश्नोत्तर को, यानी कि यहाँ पर हम देखने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अबाउट एमाइंस और देखेंगे कि किस प्रकार से उनके आंसर लिखे जाते हैं। तो चलिए सीरियल वाइज हम यहाँ पर क्वेश्चन आंसर डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे पास दे रखा है, प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक एमीनों की पहचान की विधि का वर्णन कीजिए एवं इन अभिक्रियाओं की रासायनिक समीकरण भी लिखिए। तो यहाँ पर हमारे पास कुछ इस प्रकार का क्वेश्चन है कि आपको क्या करना है, यहाँ पर प्राथमिक एमीन को ढूंढना है, आपको द्वितीयक एमीन को भी ढूंढना है, आपको तृतीयक एमाइंस को भी ढूंढना है। यही चीज तो करनी है यहाँ पर। और साथ में ये भी लिखा हुआ है कि यहाँ पर आपको इन सब की क्या देनी है, रासायनिक समीकरण भी देनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर प्राथमिक एवं द्वितीयक एमीन को किस प्रकार से पहचान करते हैं और बाद में हम देखेंगे तृतीयक एमीनों को। तो सबसे पहले आप याद करिए, जब हम बेंजीन सल्फोनिक एसिड की रिएक्शन करवा रहे थे एमाइंस के साथ, तब हमारे पास उत्पाद के रूप में किस प्रकार के कंपाउंड मिल रहे थे, यहाँ पर थोड़ा सा रिकॉल करिए। साथ ही मैं आपको बता दूं, बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड जो होता है वो क्या होता है, आप याद करिए हिंसबर्ग अभिकर्मक को। अगर आपको याद आ रहा हो तो अच्छी बात है, नहीं तो आप पुराने लेक्चर जाकर देख सकते हैं कि हिंसबर्ग अभिकर्मक को हमने कहाँ पर डिस्कस किया हुआ है। ठीक है, हिंसबर्ग अभिकर्मक क्या होता है मैं अभी आपको यहाँ पर डिस्कस करता हूँ। तो हमारा बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड जो होता है उसी को हम क्या कहते हैं, हिंसबर्ग अभिकर्मक भी कहते हैं, जिसमें मैंने कहा था कि इस प्रकार के क्वेश्चन एक नंबर में कई बार एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो आपको याद रखना है हिंसबर्ग अभिकर्मक का जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है सी सिक्स एच फाइव और बेंजीन रिंग के साथ क्या जुड़ा होता है, एस ओ टू।
और साथ ही साथ यहाँ पर जुड़ा होता है Cl। ये यहाँ पर होता है हिंसबर्ग अभिकर्मक। और इसी अभिकर्मक की रिएक्शन अगर हम यहाँ पर करवा दें प्राइमरी और सेकेंडरी अमीन के साथ, मैं आपको रिकॉल करवा रहा हूँ प्राइमरी और सेकेंडरी अमीन, तब हमारे पास जो उत्पाद मिलता है वो हमारे पास किस प्रकार का मिलता है, ये यहाँ पर थोड़ा सा रिकॉल करिए आप लोग भी, फिर मैं जाके यहाँ पर आपको बताऊंगा कि, कि कौन सा उत्पाद हमारा यहाँ पर निर्मित होता है। तो हमारे पास यहाँ पर ऐसे कंपाउंड निर्मित होते हैं जिनमें क्या होता है, यहाँ पर आप कह सकते हैं सल्फोनेमाइड हमारा यहाँ पर उत्पन्न होता है। ये तो हम यहाँ पर जान चुके हैं कि प्राइमरी सेकेंडरी अमीन क्या देता है, सल्फोनेमाइड नामक का एक उत्पाद देता है। लेकिन हमने यहाँ पर टर्सरी एमाइन का कोई जिक्र नहीं किया है। तो इसका मतलब यह है कि टर्सरी एमाइन क्या करता है, हिंसबर्ग अभिकर्मक के साथ किसी भी प्रकार की कोई रिएक्शन नहीं देता है। तो यहाँ पर हम पहचान कर सकते हैं जो हिंसबर्ग अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया नहीं देगा, यानी कि सल्फोनेमाइड नामक का कोई उत्पाद नहीं बनाएगा, उसका मतलब क्या है, वहां पर हमारे पास है टर्सरी एमाइन। लेकिन सेकेंडरी और प्राइमरी अमाइन दोनों यहाँ पर सल्फोनेमाइड नामक का उत्पाद देते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता होगा कि प्राइमरी कौन सा है और सेकेंडरी कौन सा है, क्योंकि दोनों क्या है, एक ही प्रकार का उत्पाद दे रहे हैं। तो तब हम कैसे उनकी पहचान वहां पर कर सकते हैं, इसी को हमने यहाँ पर डिस्कस करना है। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे एलिफेटिक एमीन्स को, यानी कि प्राइमरी एमीन लेंगे हम, लेकिन हमारे पास होगा एलिफेटिक एमीन, यानी कि सी टू एच फाइव और यहाँ पर हो जाएगा एन एच टू। अब प्लस यहाँ पर क्या करना है आपको, हिंसबर्ग अभिकर्मक लेना है। और हिंसबर्ग अभिकर्मक क्या होता है, मैं डायरेक्ट यहाँ पर संरचना नहीं निर्मित कर रहा हूँ, मैं सीधे लिख लेता हूँ यहाँ पर C six H five S O two और यहाँ पर हो जाता है सी एल। यही हमारा क्या होता है, हिंसबर्ग अभिकर्मक होता है। इसी को अगर हम यहाँ पर प्रोसीड कर दें, यानी कि रिएक्शन अगर आगे बढ़ाएं इन दोनों को मिला करके, तब हमारे पास उत्पाद के रूप में मिलता है एन एथिल बेंजीन सल्फोनामाइड, जो कि कुछ इस प्रकार से रहता है। यहाँ पर हो जाएगा सी सिक्स, यहाँ पर लिख लूंगा सी सिक्स एच फाइव, यहाँ पर एस ओ टू, साथ ही यहाँ पर क्लोरीन क्या करता है, लीव कर जाता है, और यहाँ पर हमारे पास जुड़ जाती है ये वाली स्पीसीज, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा एन एच। और एन एच आप जानते हैं यहाँ पर क्यों लिखा जा रहा है। अगर आपको यहाँ पर ये ट्रिक शॉर्ट लगती है तो आप जाकर पहले वीडियो लेक्चर देखें कि जब हमने हिंसबर्ग अभिकर्मक के साथ रिएक्शन करवाई है तब हमारे पास किस प्रकार से फॉर्मेशन होता है। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको मोटा-मोटा बता दूं कि यहाँ पर क्या होता है, ये इलेक्ट्रॉन देकर नाइट्रोजन पे आ जाता है पॉजिटिव चार्ज, जिसके बाद यहाँ पर एक हाइड्रोजन से जो इलेक्ट्रॉन शेयर किए हुए नाइट्रोजन ने वो यहाँ से ले लेता है और हाइड्रोजन प्रोटॉन के रूप में बाहर निकल जाता है। तो यहाँ पर हमारे पास कुछ इस प्रकार से निर्मित होता है सी टू एच फाइव और प्लस यहाँ से जो हमारा प्रोटॉन निकला है यानी कि H निकला है और साथ में यहाँ से निकल रहा है Cl और HCl यहाँ पर गैस के रूप में बाहर निकल गई है। इसी कंपाउंड को हम यहाँ पर नाम देते हैं एन एथिल बेंजीन सल्फोनामाइड। यहाँ पर हमारे पास निर्मित होता है यौगिक। ये तो हमने यहाँ पर देखी है प्राइमरी एमीन के लिए, ये आप देख पा रहे हैं हमने देखा प्राइमरी एमीन को हिंसबर्ग अभिकर्मक के साथ रिएक्ट करवाकर, जिसमें हमारे पास कंपाउंड के रूप में मिलता है एन एथिल बेंजीन सल्फोनामाइड। अब यहाँ पर हम देखते हैं द्वितीयक एमीन के लिए, यानी कि सी टू एच फाइव यहाँ पर एन एच और यहाँ पर भी मैं लिख लेता हूँ सी टू एच फाइव, ये हो गया हमारा सेकेंडरी एमीन। अगर इस सेकेंडरी एमीन को हिंसबर्ग अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया करवाया जाता है तब हमारे पास उत्पाद किस प्रकार से मिलता है वो हम यहाँ पर देखेंगे। और हिंसबर्ग अभिकर्मक आप जानते हैं सी सिक्स एच फाइव और यहाँ पर एस ओ टू सी एल, यानी कि हमारे पास कुछ इस प्रकार से होगा जो हमने ऊपर भी लिखा हुआ है एस ओ टू सी एल, ये हमारा हो गया हिंसबर्ग अभिकर्मक। और अगर रिएक्शन प्रोसीड करती है तो उसी प्रकार से होगा जैसे कि ऊपर हुआ है। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन दे देता है नाइट्रोजन, तो यहाँ पर होगा सी सिक्स एच फाइव और यहाँ पर एस ओ टू, यहाँ पर हो जाएगा नाइट्रोजन जो कि हम यहाँ पर लिख सकते हैं एन, और नाइट्रोजन से एच इस बार नहीं जुड़ेगा क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन वापस ले लेता है हाइड्रोजन से और हाइड्रोजन प्रोटॉन के रूप में सेपरेट हो जाता है। तो यहाँ पर क्या होगा, सी टू एच फाइव एक यहाँ से जुड़ेगा और एक सी टू एच फाइव यहाँ पर लिख लेता हूँ। ये हमारे पास यौगिक मिल गया है। प्लस यहाँ से आप देख पा रहे होंगे क्या क्या चीजें बाहर निकल रही है, तो वही जो ऊपर निकला था यानी कि H और साथ में क्या निकल रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं Cl, जो कि गैस के रूप में बाहर निकल जाता है और हमारे पास मुख्य उत्पाद के रूप में ये उत्पाद यहाँ पर मिल जाता है। और इस उत्पाद का यहाँ पर नाम क्या कहलाता है, N N diethyl benzene sulfonamide. ये हमारा यहाँ पर क्या निकलता है, सेकेंडरी एमीन का हिंसबर्ग अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया करवाने पर एन एन डाई एथिल सल्फोनामाइड का निर्माण होता है। अब यहाँ पर एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं, ये वाला जो कंपाउंड होता है ये होता है यहाँ पर क्षार के साथ विलेय। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ क्षार के साथ विलेय होता है, जो कि हमारा प्राइमरी अमीन का कंपाउंड है। लेकिन जो हमारे पास यहाँ पर सेकेंडरी एमीन का जो कंपाउंड मिला है ये होता है क्षार के साथ अविलेय। अब इसका कारण क्या है इसको हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। वैसे हम डिस्कस कर चुके हैं जब हम लेक्चर पढ़ रहे थे, लेकिन फिर भी हम यहाँ पर मोटा-मोटा आइडिया ले लेते हैं कि इस प्रकार का कंपाउंड यहाँ पर क्षार के साथ अविलेय क्यों है और ये यहाँ पर क्षार के साथ विलेय क्यों है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सल्फोनामाइड की नाइट्रोजन से जुड़ी हाइड्रोजन जो है यहाँ पर ये क्या करती है, सल्फोनिक समूह की उपस्थिति के कारण प्रबल अम्लीय होती है। ये क्यों होती है? क्योंकि ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचता है।
यानी कि इलेक्ट्रॉन विड्रोइंग का कार्य करता है। तो यहाँ पर ये क्या हो जाता है, एसिडिक हाइड्रोजन हो जाता है, जिसकी वजह से ये एसिडिक होने के कारण ये क्या होता है, क्षार के साथ विलय होता है, क्योंकि क्षार और एसिड आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, यानी कि क्षार और अम्ल आपस में मिलकर क्या बना देते हैं, लवण का निर्माण करते हैं, ये तो आप जानते हैं। तो ये आप यहाँ पर देख रहे हैं एसिडिक हाइड्रोजन है जो क्या करता है, क्षार के साथ विलय होने के पश्चात यहाँ पर लवण का फॉर्मेशन कर देता है। ठीक उसी प्रकार से आप देख सकते हैं जो हमारे पास दूसरा कंपाउंड है, इसके साथ कोई भी एसिडिक हाइड्रोजन नहीं लगा हुआ है, जिसकी वजह से आप कह सकते हैं ये क्या होता है, क्षार के साथ अविलेय होता है। ये तो आप जान चुके हैं यहाँ पर। और ठीक इसी प्रकार से आपको पहचान भी करनी है। जब आपके पास कंपाउंड मिल जाएगा तो यहाँ पर इस कंपाउंड को यानी कि एन एथिल बेंजीन सल्फोनामाइड को अगर NaOH या फिर KOH solution के साथ घोलेंगे तो वो घुल जाएगा। तब हमारे पास क्या होगा, यहाँ पर आप कह सकते हैं कि ये हमारा क्या है, प्राइमरी एमीन है। और अगर यहाँ पर एन एन डाई एथिल सल्फोनामाइड को अगर आप क्षारीय माध्यम में घोलते हैं तो वहां पर हमारे पास वो उत्पाद घुलेगा नहीं। तब आप कह सकते हैं कि ये हमारा क्या है, सेकेंडरी एमीन का एक उत्पाद है। और आप पहचान सकते हैं सेकेंडरी और प्राइमरी को। और तृतीयक एमाइन में मैं कह ही चुका था कि तृतीयक एमाइन इस प्रकार की रिएक्शन नहीं देती है, तो यहाँ पर डिस्कस करना कुछ इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि हम पहले ही जान चुके हैं कि ये क्या होता है, हिंसबर्ग अभिकर्मक के साथ किसी भी प्रकार की रिएक्शन नहीं देता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, गैब्रियल थैलेमाइड संश्लेषण का प्रयोग किसके विरचन के लिए किया जाता है। और विरचन का मतलब आप यहाँ पर समझ ही गए होंगे कि विरचन का मतलब होता है यहाँ पर निर्माण, यानी कि यहाँ पर गैब्रियल थैलेमाइड संश्लेषण के द्वारा किस कंपाउंड का विरचन किया जाता है या फिर निर्माण किया जाता है, ये आप यहाँ पर डिस्कस करेंगे। वैसे बहुत सारे बच्चे जानते होंगे कि गैब्रियल थैलेमाइड संश्लेषण जो कि मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाई हुई है और बहुत ज़्यादा इसका डेप्थ में जाकर हमने डिस्कस किया हुआ है, जिसमें हमने इसका क्या देखा था, हमने इसका मैकेनिज्म भी देखा था। तो गैब्रियल थैलेमाइड में जनरली क्या होता है, प्राइमरी एमीन का फॉर्मेशन होता है, ये मैं आपको बता दूं यहाँ पर। लेकिन दूसरी चीज मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूं कि प्राइमरी एमीन में सिर्फ आपके पास एलिफेटिक एमीन का ही फॉर्मेशन होता है। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं एलिफेटिक प्राइमरी एमीन का फॉर्मेशन होता है, न कि यहाँ पर एरोमेटिक। ठीक है, एलिफेटिक प्राइमरी एमीन यहाँ पर निर्मित की जाती है, ये आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। साथ ही साथ मैं आपको यहाँ पर ये बता दूं कि जो एरोमेटिक एमीन होती है वो यहाँ पर एरोमेटिक प्राइमरी एमीन यहाँ पर नहीं निर्मित होता है। ठीक है, ये आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। इस प्रकार की यहाँ पर किसी भी प्रकार का उत्पाद नहीं मिलता है, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब बात यहाँ पर ये आती है कि एरोमेटिक प्राइमरी एमीन्स यहाँ पर क्यों नहीं बनता है, तो इसका कारण यहाँ पर एक सिंपल सा है, क्योंकि एरिल हैलाइड थैलेमाइड से प्राप्त ऋणायन के साथ नाभिकीय नहीं प्रतिस्थापन अभिक्रिया नहीं कर सकता है, जिसका कारण यहाँ पर सीधा सीधा ये वाला आंसर इसका निकल आता है कि एरोमेटिक एमीन यहाँ पर क्यों नहीं बनता है। तो यहाँ पर जो हमारे पास क्वेश्चन था, गैब्रियल थैलेमाइड संश्लेषण का प्रयोग किसके विरचन के लिए किया जाता है, तो हमने जाना कि प्राइमरी एमीन, लेकिन प्राइमरी एमीन में हमने ये भी जाना कि ये सिर्फ एलिफेटिक प्राइमरी एमीन के लिए ही प्रयोग किया जाता है, लेकिन यहाँ पर एरोमेटिक प्राइमरी एमीन का निर्माण नहीं होता है। तो यहाँ पर हमारे पास अभिक्रिया लिखने के लिए नहीं कहा गया था, तो इसलिए इस क्वेश्चन के आगे वाला क्वेश्चन हम अब डिस्कस करने वाले हैं, जो कुछ इस प्रकार से है कि निम्नलिखित को क्षारकता के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए, और इसके ऊपर भी हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया हुआ है। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि क्षारकता का क्रम किस प्रकार से यहाँ पर व्यवस्थित हो सकता है। सबसे पहले अगर मैं इस कंपाउंड की बात करूं तो इसको हम कुछ इस प्रकार से खोलकर लिख सकते हैं, सी टू एच फाइव यहाँ पर हो जाएगा एन, और इसके साथ हाइड्रोजन लगे हुए हैं और यहाँ पर लोन पेयर भी होता है। अब यहाँ पर देखिए जो हमारा सी टू एच फाइव ग्रुप है, यानी कि ये समूह जो होता है ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग का कार्य करता है। तो ये क्या करेगा, नाइट्रोजन की तरफ अपने इलेक्ट्रॉन देगा, और नाइट्रोजन की तरफ इलेक्ट्रॉन देगा तो ये क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव अधिक हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी, और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी तो ये जो यहाँ पर एसिडिक हाइड्रोजन है, क्या ये इसको इजीली छोड़ पाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, ये माइनस इसको इतना इजीली नहीं छोड़ेगा, क्योंकि अप्रोच यहाँ पर स्ट्रांगली होगा। तो जो इजीली H प्लस आयन नहीं छोड़ता है वो तो क्षारीय होता है, ये तो हम जान चुके हैं। लेकिन हम ये नहीं जानते हैं कि इन सब में क्रम किस प्रकार से होगा, यानी कि कौन अधिक क्षारीय होगा। तो चलिए उसके लिए यहाँ पर हम देखते हैं इस वाले कंपाउंड को भी। तो इस कंपाउंड को हम अगर यहाँ पर खोल कर लिखें तो ये हो जाएगा सी टू एच फाइव, यहाँ पर नाइट्रोजन, और नाइट्रोजन के साथ सी टू एच फाइव, यहाँ पर भी सी टू एच फाइव, और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन पेयर भी है। अब यहाँ पर देखिए जो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग है वो तीन है, तो ये क्या करेंगे, नाइट्रोजन की तरफ इलेक्ट्रॉन फेंकेंगे, जिसकी वजह से इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अधिक हो जाएगी। लेकिन अधिक होने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इसके पास यहाँ पर हाइड्रोजन तो है ही नहीं, ये तो आप देख रहे हैं। तो इसको रख लेते हैं अभी के लिए सेपरेट। चलिए तीसरा कंपाउंड हम यहाँ पर देखते हैं, यह है N, यहाँ पर H, यहाँ पर भी H, यहाँ पर भी H, यानी कि यह है हमारा अमोनिया। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग समूह नहीं लगा हुआ है और ना ही यहाँ पर इलेक्ट्रॉन विड्रोइंग लगा हुआ है। तो ये भी हमारा क्या हो गया, ये तो हमारा सीधा सीधा है कि ये क्षारीय हो जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी यहाँ पर नाइट्रोजन की इतनी अधिक नहीं होगी, जिसकी वजह से ये क्या करता है, H प्लस आयन डोनेट कर देता है, ये तो हम देखते भी हैं। अब देखिए हमारा जो लास्ट कंपाउंड है वो है यहाँ पर N, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर सी टू एच फाइव और यहाँ पर भी लिख लेता हूँ मैं सी टू एच फाइव, इसी प्रकार का कंपाउंड है, यानी कि यहाँ पर क्या है, सेकेंडरी अमीन है और एक इसके पास क्या है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन पेयर है।
यहाँ पर देखिए हमारे पास इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग कितने लगे हुए हैं, दो लगे हुए हैं। ये दोनों क्या करते हैं, नाइट्रोजन की तरफ इलेक्ट्रॉन भेजते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का डेंसिटी बढ़ जाता है। और इलेक्ट्रॉन का डेंसिटी बढ़ेगा या फिर उसका माइनस बढ़ेगा तो क्या वो इजीली इस H प्लस को छोड़ पाएगा? वो तो अपनी तरफ इसको खींचेगा, ये तो आप जानते हैं, प्लस माइनस का सबसे ज्यादा अट्रैक्शन होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारे पास क्रम आता है वो कुछ इस प्रकार से आ सकता है। यहाँ पर मैं लिखूंगा एन एच थ्री, सबसे ज्यादा क्या होता है, एसिडिक होता है इन सब में। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारे पास ये वाला कंपाउंड है, यानी कि जो हमारे पास टर्सरी एमीन है वो ये वाला है। इसको भी हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि सी टू एच फाइव का होल थ्राइज और यहाँ पर हो जाएगा नाइट्रोजन, क्योंकि इसके पास हाइड्रोजन तो है ही नहीं, तो ये देगा भी कहाँ से। और फिर यहाँ पर कौन सा आ जाएगा, प्राइमरी एमीन, यानी कि C two H five N H, ये हमारा हो गया प्राइमरी एमीन। और अंत में सबसे क्षारीय कौन होता है, जो हमारा सेकेंडरी एमीन है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं सी टू एच फाइव और इसका लिख देंगे हम यहाँ पर होल ट्वाइस और साथ में एन एच। ये यहाँ पर हमारा क्या आ जाता है, ये आ जाता है हमारा क्षारीय का क्रम, जो कि हमारा यहाँ पर क्वेश्चन भी था। और हमें क्या करना था, बढ़ते क्रम में ही व्यवस्थित करना था, जो कि हम यहाँ पर देख भी रहे हैं। सबसे ज्यादा क्षारीय यहाँ पर कौन है, सेकेंडरी अमीन, फिर है प्राइमरी अमीन, फिर है यहाँ पर टर्सरी अमीन और अंत में है यहाँ पर अमोनिया। यानी कि अगर एसिडिक नेचर की बात करें तो अमोनिया सबसे ज्यादा एसिडिक होता है और सबसे कम बेसिक होता है। तो यहाँ पर हम ऊपर भी इसका क्रम लिख सकते हैं कि यहाँ पर किस प्रकार से क्रम इसका वेरी करता है, तो आप यहाँ पर इसका एडजस्टमेंट भी कर सकते हैं जो हमने ऊपर लिखे हुए हैं। वैसे मैं यहाँ पर आपको ऑर्डर बता चुका हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है निम्नलिखित अभिक्रियाओं को पूर्ण कीजिए। अब यहाँ पर हमारे पास प्राइमरी एमीन दे रखा है और प्राइमरी एमीन को यहाँ पर क्लोरोफॉर्म के साथ घोला गया है विद KOH सॉल्यूशन, यानी कि जो हमारा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड होता है। अब आप इस अभिक्रिया को थोड़ा सा याद करिए और आपको याद आ जाएगा कि यह अभिक्रिया कौन सी वाली है। और इस अभिक्रिया को हम बहुत अच्छे से डिस्कस भी कर चुके हैं, ये तो आप जानते हैं। तो इस अभिक्रिया का नाम यहाँ पर है कार्बिल एमीन रिएक्शन, ये आप जान चुके होंगे। यहाँ पर हमारे पास जो कंपाउंड निर्मित होता है वो होता है आइसोसाइनाइड, यानी कि हो सकता है आपके पास मिथाइल आइसोसाइनाइड हो या फिर इथाइल आइसोसाइनाइड हो, क्योंकि हमने यहाँ पर आर को सिर्फ एल्काइल को प्रेजेंट करने के लिए लिखा हुआ है। तो यहाँ पर हमारे पास कंपाउंड जो निर्मित होता है वो होता है आर एन ट्रिपल बॉन्ड के साथ हो जाता है सी, और इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं एल्काइल आइसोसाइनाइड, और यही यहाँ पर उत्पाद के रूप में मिलता है। और प्लस यहाँ से कंपाउंड निकल रहा है KCl।
और प्लस साथ में यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल भी निकल जाते हैं। अब अगर इस अभिक्रिया को बैलेंस करें, क्योंकि यहाँ पर थ्री लिखा हुआ है, तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, यहाँ पर भी हो जाएगा थ्री और यहाँ पर भी हो जाएगा थ्री। अब ये रिएक्शन यहाँ पर बैलेंस अभिक्रिया है। और इसी अभिक्रिया को हमने ये भी कहा था कि इसमें क्या होता है, प्राइमरी एमीन का आइडेंटिफिकेशन किया जाता है, यानी कि जो साइनाइड होता है उसकी जो गंध होती है वो किस प्रकार से होती है, वो होती है बहुत ज्यादा मात्रा में बदबूदार, यानी कि बहुत गंध आती है अगर आप इसको लेबोरेटरी में करेंगे तो। तब आप पता लगा सकते हैं कि यहाँ पर हमने प्राइमरी एमीन को क्लोरोफॉर्म और KOH के सॉल्यूशन के साथ घोलने पर हमारे पास साइनाइड सॉल्यूशन प्राप्त हुआ है, यानी कि साइनाइड का उत्पाद प्राप्त हुआ है। और इसी अभिक्रिया को हम क्या कहते हैं, कार्बिल एमीन रिएक्शन भी कहते हैं, या फिर आप कह सकते हैं कार्बिल एमीन अभिक्रिया इसको कहा जाता है। ये तो आप जानते हैं और इसको हमने बहुत अच्छे से डिस्कस भी किया हुआ है जब हम यहाँ पर एमाइन में लेक्चर को पढ़ रहे थे। चलिए यहाँ पर दूसरी जो अभिक्रिया है यहाँ पर है R C O N H two plus B R two plus four N A O H और आगे आपका डैश डैश दिखा रखा है, जो कि अगेन आपको क्या करना है, इस अभिक्रिया को यहाँ पर करना है पूर्ण। अब आप यहाँ पर याद करिए ब्रोमिनेशन हो रहा है in the presence of sodium hydroxide, और इसी अभिक्रिया को हम क्या कहते हैं, हॉफमैन ब्रोमाइड। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं हॉफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन जिसको हमने कहा था, या फिर निम्नीकरण भी हमने इसको कहा था, और यहाँ पर हो जाएगा अभिक्रिया। इसी को हम क्या कहते हैं, हॉफमैन ब्रोमाइड निम्नीकरण अभिक्रिया। और मैंने ये भी बताया था कि इसको हॉफमैन ब्रोमाइड निम्नीकरण अभिक्रिया क्यों कहा जाता है। हॉफमैन तो ठीक है कि हॉफमैन यहाँ पर साइंटिस्ट का नाम है, और ब्रोमीन भी ठीक है क्योंकि यहाँ पर ब्रोमिनेशन किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर जो नया शब्द आ रहा है निम्नीकरण, इसका अर्थ क्या है, इसको भी हम यहाँ पर समझेंगे। अगेन मैं आपको यहाँ पर बता दूं, जो हमारे पास नया उत्पाद मिलता है वो मिलता है यहाँ पर प्राइमरी एमीन का, यानी कि हमारे पास कुछ इस प्रकार से उत्पाद मिलेगा आर एन एच टू, ये हमारा हो गया प्राइमरी एमीन, प्लस यहाँ से क्या निकल जाता है, सोडियम कार्बोनेट, यानी कि हमारा यहाँ पर होगा N A C O three, यानी कि N A two C O three, plus यहाँ से क्या निकल जाएगा एन ए बी आर, यानी कि सोडियम ब्रोमाइड, प्लस यहाँ से इसके साथ साथ क्या निकल जाएगा, वाटर के मॉलिक्यूल भी निकल जाएंगे। अब अगर इस अभिक्रिया को आपको बैलेंस करना है तो यहाँ पर हो जाएगा टू और यहाँ पर भी हो जाएगा टू। अब ये रिएक्शन यहाँ पर बैलेंस अभिक्रिया है। और हॉफमैन ब्रोमाइड में आप देख सकते हैं प्राइमरी एमीन का फॉर्मेशन होता है और यहाँ पर भी वही हो रहा है। लेकिन बात यहाँ पर यह आती है कि इसको निम्नीकरण क्यों कहा जाता है। कुछ बच्चे अवश्य जानते होंगे कि इसको निम्नीकरण क्यों कहा जाता है, लेकिन जो नहीं जानते हैं वो यहाँ पर देख सकते हैं।
यहाँ पर देखिए आप, कार्बन का क्या हो रहा है, डिग्रेड हो रहा है, यानी कि एक कार्बन यहाँ पर कंपाउंड के रूप में जो मिल रहा है वो कम मिल रहा है, यानी कि सिर्फ यहाँ पर एल्काइल बाहर निकल रहा है और इस एल्काइल के साथ ही यहाँ पर NH2 जुड़ रहा है, जबकि जो ये कार्बन है ये यहाँ से निकल जा रहा है। जो हमारा क्या होता है, यहाँ पर आप कह सकते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं कार्बोनिल समूह, और यही यहाँ से क्या हो रहा है, डिग्रेड हो रहा है। इसी की वजह से यहाँ पर इसको कहा जाता है हॉफमैन ब्रोमाइड निम्नीकरण अभिक्रिया, जिसको हम यहाँ पर चर्चा कर चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करते हैं, जो कि यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दे रखा है, एनिलीन से फ्लोरोबेंजीन कैसे बनाई जाती है, जो कि अगेन हो जाती है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो आपको यहाँ पर इसके ऊपर लगाना चाहिए इंपॉर्टेंट का टैग। तो यहाँ पर दे रखा है एनिलीन, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एनिलीन बनाना है। एनिलीन को अगर सोडियम नाइट्रेट के साथ घोला जाता है, यानी कि NaNO2 हमारा होता है सोडियम नाइट्रेट, और साथ ही साथ यहाँ पर ले लेंगे आप डाइल्यूट HCl। इन तीनों को अगर यहाँ पर मिक्सअप किया जाता है यहाँ पर पाँच डिग्री टेम्परेचर पर, या फिर आप यूँ कह लीजिए जीरो से पाँच यहाँ पर लिख सकते हैं, कहीं पर भी कंपाउंड का फॉर्मेशन हो सकता है। तो हमारे पास जो कंपाउंड निर्मित होता है वो होता है डाइएजोनियम सॉल्ट, या फिर आप यूँ कह लीजिए यहाँ पर होता है हमारे पास बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड का फॉर्मेशन। ये यहाँ पर हो जाता है टू और इसके ऊपर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज, और साथ ही साथ यहाँ से जुड़ जाता है Cl, और Cl के पास होता है नेगेटिव चार्ज, और इसी को हम क्या कहते हैं, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड। अब इसी बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड को अगर आप रिएक्शन करवाएँगे आगे HCl के साथ, यानी कि HCl आप लेंगे यहाँ पर, साथ ही साथ यहाँ पर आप क्या लेंगे, टेट्राफ्लोरोबोरिक एसिड, क्योंकि यहाँ पर आपको क्या बनाना है, फ्लोरोबेंजीन बनाना है। तो यहाँ पर रिएक्शन होती है HBF4, ठीक है, BF4, जो कि यहाँ पर क्या है, टेट्राफ्लोरोबोरिक एसिड, यानी कि ये क्या है, कॉमन एसिड की तरह कार्य करता है, इतना स्ट्रांग नहीं होता है। और हमारे पास यहाँ पर जो उत्पाद मिलता है वो मिलता है फ्लोरोबेंजीन का। यहाँ पर पैरा पोजीशन पर जुड़ जाता है फ्लोरीन। अब ये यहाँ पर क्या हो गया, फ्लोरोबेंजीन का निर्माण हो जाता है, जो कि हमारा यहाँ पर क्या है, इस अभिक्रिया का होता है मुख्य उत्पाद, जो कि यहाँ पर हमको बनाना भी था। और यहाँ पर इस पूरी अभिक्रिया को नाम दिया जाता है बाल्ज सीमेन रिएक्शन। इस पूरी अभिक्रिया का नाम है, इस पूरी अभिक्रिया को यहाँ पर नाम दिया जाता है वाल्ज सीमेन अभिक्रिया। अब आपको यहाँ पर याद रहेगा कि वाल्ज सीमेन अभिक्रिया में क्या होता है, फ्लोरोबेंजीन का निर्माण होता है। तो यहाँ पर समरी वीडियो समाप्त होता है। मिलेंगे नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।